हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सिक्स क्लास की जो साइंस के NCERT है उसका चैप्टर नंबर फाइव डिस्कस करेंगे। और जो चैप्टर नंबर फाइव है उसका नाम है पदार्थों का पृथक्करण। तो सिक्स क्लास के बच्चों के हिसाब से ये बुक डिज़ाइन की गई है और इस जो लेसन है इसका पर्पज है कि बच्चों में पदार्थों को पृथक किस तरीके से किया जाता है इसको समझा पाना, यानी बेसिक नॉलेज उनमें इस चीज़ की ला पाना और ये बता पाना कि क्यों हमें पदार्थों को पृथक करने की आवश्यकता पड़ती है। सो हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे नॉर्मल कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू बच्चों में बताने की कोशिश की गई है कि पदार्थों को हम डेली लाइफ में किस तरीके से पृथक करते हैं और क्यों हमारे लिए आवश्यक है। सो एग्जाम्पल दिया गया है कि चाय बनाते समय चाय की पत्तियों को छलनी के द्वारा अलग करना पड़ता है। क्यों अलग करना पड़ता है? क्योंकि बिना अलग किए हम चाय कैसे पी सकते हैं। सो, बताया गया है कि इस तरीके से पदार्थों को पृथक करना पड़ता है। तो ये सिंपल एग्जाम्पल हैं। इसके बाद कुछ और एग्जाम्पल्स हम देखेंगे। हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें हमारे लिए इम्पोर्टेंट होंगी वो आपको हाईलाइटेड करके बता दिया जाएगा। सो आगे चलते हैं। इसके बाद बताया गया है जैसे फसल कटाई की जाती है तो अनाज को भूसे से पृथक करना पड़ता है। उसी तरीके से मक्खन हमें प्राप्त करना है तो दूध और दही को मथना पड़ेगा, इससे उससे मक्खन अलग हो जाएगा। सो ये कुछ बेसिक से एग्जाम्पल्स बच्चों के हिसाब से बताए गए हैं, हमारे लिए इसमें इम्पोर्टेंट नहीं है कुछ। इसके बाद यहाँ है कि अगर रेत और नमक के मिक्सचर से भरा हुआ ग्लास दिया जाता है तो आप उसको किस तरीके से अलग करोगे। सो यहाँ तो अलग करने के लिए हमें कोई अच्छा मेथड चाहिए होगा। नॉर्मली तो हम उसको एक एक कण को चुन के अलग नहीं कर सकते। सो इसके बारे में जो मेथड्स हैं उनको आगे डिटेल से दिया गया है, हम डिस्कस करेंगे आगे। सो कुछ एक्टिविटीज़ दी गई हैं जो कि हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है एग्ज़ाम के लिए। और यहाँ पे कुछ पृथक्करण प्रक्रम दिए गए हैं, जैसे चावलों से पत्थरों को अलग किया जाता है और ये डेली लाइफ में आपको देखने को मिलता है, जैसे दाल चावल या गेहूँ वगैरह से पत्थरों को अलग करते हैं। उसके बाद है कि मक्खन को प्राप्त करना है तो दूध को मथना पड़ता है और चाय की पत्ती अलग करना भी ज़रूरी है चाय से। सो कुछ बेसिक से एग्जाम्पल हैं सिक्स क्लास के बच्चों के हिसाब से। इतना इम्पोर्टेंट ये यहाँ नहीं है। ये एक्टिविटीज़ जब आप टीचर बन जाएंगे तो बच्चों के समझाने के आपके काम आएंगी। जो पदार्थ हमें पृथक करने हैं उनके कणों का जो आमाप है वो और जो द्रव्य है वो भिन्न भिन्न हो सकता है और ये जो पदार्थ हैं वो कोई सी भी अवस्था में मिल सकते हैं, यानी सॉलिड, लिक्विड और गैस कौन से भी स्टेट में ये मिल सकते हैं। सो हम पृथक्करण की विधियां स्टार्ट करेंगे। अब सबसे पहले है हस्त चयन की विधि। सो ये सबसे सिंपलेस्ट मेथड है।
तो जो हस्तचयन की विधि है उसमें आते हैं जैसे कि डेली लाइफ में दाल वगैरह, गेहूँ वगैरह, चावल से जो पत्थर आते हैं उनमें छोटे, उनको हाथ से चुन के अलग करने की जो विधि है वो ही हस्तचयन की विधि है। नॉर्मली ये डेली लाइफ में यूज़ की जाती है। सो यहाँ दिया गया है कि हस्तचयन की जो विधि है उसका उपयोग गेहूँ, चावल, दालों और मिट से मिट्टी के कण वगैरह दूर करने के लिए करते हैं। तो अशुद्धियों की मात्रा ज़्यादा नहीं होती है तब इस विधि का यूज़ करते हैं। अब हम आगे देखेंगे। नेक्स्ट है थ्रेसिंग। सो थ्रेसिंग जो है उससे हमारा क्या मीन है यहाँ? कण यानी अनाज ही उनको पृथक करने की जो प्रक्रिया है उसको थ्रेसिंग कहते हैं। और पहले ये थ्रेसिंग का जो कार्य है वो बैलों के द्वारा किया जाता था और वर्तमान में ये जो थ्रेसिंग की मशीनें हैं उनसे किया जाता है। सो ये भी एक मेथड है यहाँ पे। अब हम नेक्स्ट मेथड देखेंगे। सो नेक्स्ट मेथड है निष्पावन का मेथड यानी विनोइंग का मेथड। यहाँ पे निष्पावन से जो सिंपलेस्ट मीनिंग है हमारा कि इस तरीके से आपने देखा होगा कि जब हवा चलती है तो जो एक पदार्थ तो लाइटर फॉर्म में होता है और एक थोड़ा हैवी होता है, तो हवा की सहायता से इस तरीके से छाना जाता है और जो भारी पदार्थ है वो एक स्थान पे हमें प्राप्त हो जाता है और जो लाइटर पदार्थ है वो हवा की जो झोंके हैं उसके साथ थोड़ा दूरी पे इकट्ठा हो जाता है। जैसे यहाँ पे दिखाया गया है कि अनाज के को प्राप्त करने के लिए यहाँ पे छाना जा रहा है जिसमें अनाज और भूसा यहाँ पे मिक्स है। सो हवा की वजह से जो भूसा है वो लाइटर फॉर्म में होता है, इसलिए हवा की वजह से वो हमें यहाँ प्राप्त हो जाता है और जो अनाज है वो हमें भारी होने की वजह से यहीं गिर जाएगा। सो ये जो मेथड है वो है निष्पावन का मेथड और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट मेथड है निष्पावन का मेथड। सो आगे देखते हैं। यहाँ बताया गया है कि किसी मिश्रण के अवयवों को इस प्रकार पृथक करना कि पवन या वायु के झोंकों के द्वारा मिश्रण से भारी और जो हल्के अवयव हैं उनको पृथक किया जा सके। सो ये मेथड कहलाता है निष्पावन का मेथड। तरीके से पूछा जा सकता है कि कौन सा मेथड है जिसमें हल्के और भारी अवयवों को पृथक कर सकते हैं हम। तो इम्पोर्टेंट है, किसी भी फॉर्म में यहाँ से क्वेश्चन बना के पूछा जा सकता है। अब हम चलते हैं आगे।
नेक्स्ट है यहाँ पे चालन का मेथड। तो चालन में क्या करते हैं, जैसे हम आटा छानते हैं तो जो चोकर है वो अलग हो जाता है और हमें फाइन जो आटा है वो प्राप्त होता है। सो ये जो मेथड यहाँ यूज़ किया जाता है डेली लाइफ में, ये चालन का मेथड कहलाता है। तो ये जो मेथड हम पढ़ रहे हैं काफ़ी सिंपल से मेथड हैं, डेली लाइफ में हमें देखने को मिलते हैं ये। अब नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है वो है यहाँ पे अवसादन, निस्तारण और निस्यंदन। इनको एक एक करके हम देखेंगे कि इनसे क्या मीन है। जैसे कि हमने देखा कि गेहूँ और चावल वगैरह से हम जो बड़े कण हैं उनको हाथ से चुन के अलग कर लेते हैं, लेकिन अगर उसमें धूल मिट्टी वगैरह हुई तब हम उसको कैसे अलग करेंगे? धूल मिट्टी को तो हम चुन के अलग नहीं कर सकते हैं। सो इसके लिए ये मेथड्स हैं आगे दिए गए हैं, इनको एक एक करके हम देखेंगे। सो आगे चलते हैं हम। सबसे पहले हम देखेंगे कि अवसादन की जो प्रक्रिया है वो क्या है और निस्तारण से हमारा क्या मीन है। फिर हम देखेंगे कि निस्यंदन से क्या मीन है। मिश्रण में जल मिलाने पर भारी अवयव जो हैं वो नीचे तली में बैठ जाते हैं, इस प्रक्रम को अवसादन कहते हैं। जिस तरीके से ये ग्लास है इसमें वाटर हमने ऐड किया तो इसमें जो भारी पदार्थ है यानी जो मिट्टी है वो नीचे बैठ जाएगी, तो ये प्रक्रिया कहलाएगी अवसादन। फिर नेक्स्ट हम देखेंगे निस्तारण। अब क्या होगा, जो अवसादित मिश्रण है उसको बिना हिलाए जल को मिट्टी सहित उड़ेलने की जो प्रक्रिया है वो कहलाती है निस्तारण। सो इस तरीके से हमने देखा कि निस्तारण किसे कहते हैं। अब हम आगे चलेंगे, निस्यंदन के बारे में जानेंगे। निस्यंदन जो है उसका मीन होता है फ़िल्टर करना, यानी हम डेली लाइफ में जब चाय की जो पत्ती है उसको छानते हैं, सो यही जो प्रोसेस है वो निस्यंदन कहलाती है, यानी फ़िल्टर करना। अब आगे बताया गया है कि चाय से चाय की जो पत्तियाँ हैं उनको पृथक करने के लिए निस्तारण विधि अच्छी है या निस्यंदन विधि। सो निस्तारण विधि में तो मिश्रण को बिना हिलाए सीधा उड़ेल लिया जाता है, तो उसमें चाय की जो पत्तियां हैं वो आने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो ऐसी चाय तो किसी को अच्छी नहीं लगेगी। सो जो निस्यंदन का जो मेथड है वो बेस्ट मेथड है। अब हम आगे चलेंगे।
आगे दिया गया है कि बारिश के मौसम में या फिर जो नलों से गंदला जल कभी-कभी प्राप्त होता है तो उसको किस तरीके से हम शुद्ध कर सकते हैं। सो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि पदार्थों को पृथक करना क्यों आवश्यक है। तो यहाँ पे जो तालाब या नदी का ये पंकिल जल यानी जो ख़राब जल है उसको लीजिए, ऐसा एक्टिविटी में कहा गया है सिक्स क्लास के बच्चों के लिए। और यहाँ पे कह रहे हैं कि उसको थोड़ी देर के लिए रख दीजिए, फिर जो मिट्टी है वो पैंदे में बैठ जाएगी। उसके बाद ग्लास को हिलाए बिना हम तिरछा करके जो वाटर है उसको निकाल लेंगे दूसरे ग्लास में। एक तो ये मेथड है यानी निस्तारण का मेथड। एंड फिर बता रहे हैं कि जो पंकिल जल है, जो मतलब गंदला जल है, भूरे रंग का जल, उसका निस्यंदन कीजिए, उसके लिए छानिए उसको। सो इस तरीके से बताया है कि निस्यंदन मेथड से भी हम अलग कर सकते हैं। और जल फिर भी साफ ना हो तो फिल्टर पत्र के द्वारा निस्यंदित कर सकते हैं। तो जो फिल्टर पत्र होता है वो एक तरीके का निस्यंदक ही होता है, यानी फिल्टर पत्र एक ऐसा निस्यंदक होता है जिसमें बहुत सारे सूक्ष्म छिद्र होते हैं। अब हम आगे देखेंगे। सो यहाँ पे हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि जो पनीर बनाने की प्रक्रिया है उसमें निस्यंदन विधि को यूज़ करते हैं। सो किस तरीके से कि पनीर बनाने के लिए दूध को उबालना पड़ता है, फिर उसमें नींबू का रस मिला के उसको फाड़ा जाता है और फिर जो दूध था वो लिक्विड फॉर्म में और सॉलिड फॉर्म के मिक्सचर के रूप में चेंज हो जाता है। तो हमें उसको छानना पड़ता है, इसके लिए फिल्टरेशन करना पड़ता है, जिससे जो लिक्विड है हम उसको बाहर निकाल लेते हैं और जो सॉलिड है वो ही पनीर के रूप में हमें प्राप्त होता है। सो इस तरीके से फिल्टरेशन का प्रोसेस किया जाता है और यही तो मेथड निस्यंदन की विधि है। इसलिए हमने देखा कि निस्यंदन जो विधि है वो इस तरीके से यूज की जाती है यहाँ पे। अब हम काफ़ी इम्पोर्टेंट मेथड देखेंगे यहाँ पे, वाष्पन का मेथड। सो वाष्पन के मेथड में क्या किया जाता है? वाष्पन के मेथड में जो वाटर है वो वेपर बन के उड़ जाता है। सो यही एप्लीकेशन है वो यूज़ किया जाता है इस मेथड में। जैसे कि जो पानी है उसमें सॉल्ट मिला हुआ है तो किस तरीके से हम सॉल्ट प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि सॉल्ट तो पानी में विलय हुआ हुआ है, तो हम उसको गर्म करेंगे तो वाटर है वो वेपर बन के उड़ जाएगा और जो सॉल्ट है वो रिमेनिंग रह जाएगा। सो इस तरीके से हम वापस प्राप्त कर सकते हैं सॉल्ट को। अब हम नेक्स्ट देखेंगे कि ये तो सिंपल है कि जल जो है वो वेपर फॉर्म में चेंज होता है, इसको वाष्पन कहते हैं। और जहाँ पे वाटर होगा वाष्पन की प्रोसेस तो वहाँ होगी ही। सो दिन में जब सूरज की गर्मी पड़ती है तो जो नदियाँ हैं उनमें पानी होता है तो इवेपोरेशन की जो प्रोसेस है वो चालू रहती है वहाँ पे। तो अब हमारे लिए एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इम्पोर्टेंट है यहाँ पे वो देखेंगे हम। सो exam के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट है कि जो नमक है वो प्राप्त करने की जो प्रोसेस है वो क्या है और यहाँ पे वाष्पन किस तरीके से इसमें यूजफुल है। हम सब जानते हैं कि समुद्र का जो जल है वो काफ़ी खारा होता है, यानी उसमें काफ़ी सारे तरीके के सॉल्ट होते हैं, लवण जो है वो मिश्रित होते हैं। सो इन लवण में साधारण नमक जो है वो भी एक लवण है जो कि समुद्र में पाया जाता है। इसके लिए समुद्र का जो जल है उसको समुद्र के आसपास जो बड़े-बड़े गड्ढे हैं उनमें भर देते हैं और जब दिन में सूरज निकलता है तो उसकी लाइट से वो वाटर गर्म होके इवापोरेशन की प्रोसेस के थ्रू उड़ जाता है और जो सॉल्ट है वो रिमेनिंग रह जाता है। अब जो सॉल्ट है उसको फिर रिफाइन किया जाता है ताकि उसको खाने लायक बनाया जा सके। सो इस तरीके से प्राप्त किया जाता है साधारण नमक, यानी जो नमक है वो वाष्पन की प्रक्रिया से हमें प्राप्त होता है। अब हम चलेंगे आगे। यहाँ इस चित्र में दिखाया गया है कि ये समुद्र है और इसके किनारे किस तरीके से यहाँ पे गड्ढे बनाए गए हैं और इनमें पानी भरा जाता है और पानी उड़ने के बाद इस तरीके से यहाँ पे सॉल्ट है वो हमें प्राप्त होता है। अब हम आगे चलेंगे कि पृथक्करण की एक से अधिक विधियों का उपयोग। सो अभी तक हमने देखा कि पृथक्करण की सिर्फ एक विधि के यूज से हम जो रिक्वायर्ड हमें वहाँ पे परिस्थिति थी उसके अनुसार हम एक विधि से काम चला पा रहे थे वहाँ पे, लेकिन पृथक्करण की एक से अधिक विधियों का भी उपयोग करना पड़ता है कई बार, तो उसके लिए क्या स्थिति होती है उसको हम देखेंगे। सो अब हम देखेंगे कि वो कौन सी परिस्थितियाँ हैं। जैसे कि रेत और नमक का मिक्सचर है, अब हम इसको कैसे अलग करेंगे? रेत और नमक को हम चुन के अलग नहीं कर सकते हैं। सो इसके लिए हम मेथड देखेंगे अब। तो रेत और नमक का जो मिक्सचर है उसको हम अगर वाटर में घोल लें तो जो नमक है वो हमें पता है कि वो पानी में विलय हो जाता है, तो नमक जो है वो पानी में विलय हो जाएगा और जो मिट्टी है वो पैंदे में बैठ जाएगी। तो उसके बाद हम अलग कर लेंगे सॉल्ट और जो पानी का जो मिक्सचर है उसको, और जो रेत है वो अलग कर लेंगे। उसके बाद जो हमें नमक और पानी का जो मिक्सचर प्राप्त हुआ है उसको हम गर्म करेंगे।
तो उसको जब हम गर्म करेंगे तो जो वाटर है वो वेपर बन के उड़ जाएगा और हमें सॉल्ट प्राप्त हो जाएगा। तो इस तरीके से देख सकते हैं हम कि हमें एक से अधिक विधि यहाँ पे यूज करनी पड़ रही है। सो सबसे पहले तो हमें निस्तारण करना पड़ रहा है और उसके बाद हम इवोपरेशन की जो प्रोसेस है वो हमें करनी पड़ रही है। सो एक से ज़्यादा मेथड हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे। अब नेक्स्ट बताया गया है वाष्पन तथा संघनन यानी इवोपरेशन एंड कंडेंसेशन। सो ये क्या है इनके बारे में देखेंगे। ये जो चित्र यहाँ पे दिया गया है इसमें बताया गया है ताकि जो बच्चे हैं वो अच्छे से इसको समझ पाएँ और हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इम्पोर्टेंट है इसको भी हम देखेंगे। तो ये एक केतली है जिसमें वाटर है और इसको गर्म कर रहे हैं तो जो पानी है वो भाप बन रहा है, यानी जो इवोपरेशन की प्रक्रिया है, वाष्पन की जो प्रक्रिया है वो यहाँ पे हो रही है। और ये एक प्लेट है जिस पे कि बर्फ़ रखी गई है, तो जो भाप है वो यहाँ पे, ये प्लेट जो है वो बर्फ़ की वजह से ठंडी है तो भाप भी ठंडी होकर फिर से लिक्विड में चेंज हो रही है, यानी जो कंडेंसेशन की प्रोसेस है संघनन की, वो प्रोसेस यहाँ पे हो रही है। सो, इस तरीके से हमने वाष्पन और संघनन को देखा। अब हम चलते हैं आगे। यहाँ आगे डेफिनेशन दी गई है कंडेंसेशन की, वैसे हम इसको समझ चुके हैं। यहाँ पे जल वाष्प से उसकी द्रव अवस्था में जो चेंज होना है वो कहलाता है संघनन। संघनन का जो एग्जाम्पल है वो डेली लाइफ में हमें देखने को मिलता है, जैसे कि दूध को गर्म करते हैं तो उसके ऊपर अगर हम प्लेट लगा देते हैं तो थोड़ी देर बाद में अगर हम उस प्लेट को खोल के देखते हैं तो उस पर हमें पानी की बूंदें नज़र आती हैं, यानी कि दूध में जो लिक्विड फॉर्म में वाटर था वो वेपर बन के उड़ता है और अगर हम प्लेट बना प्लेट वहाँ लगा देते हैं तो जो वो वेपर है वो बाहर नहीं जा पाती और वो प्लेट के कांटेक्ट में आके फिर लिक्विड फॉर्म में चेंज हो जाती है। सो, इस तरीके से कंडेंसेशन की प्रोसेस हम डेली लाइफ में देख सकते हैं। अब आगे दिया गया है यहाँ पे कि क्या जल किसी पदार्थ की कितनी भी मात्रा को घोल पाता है, तो हम देखेंगे। इसके लिए कुछ एक्टिविटी दी गई है यहाँ पे। सो स्टूडेंट्स को ये एक्टिविटी दी गई है, तो एक बार हम शॉर्ट में इसको देखते हैं। किसमें बताया गया है कि बीकर या ग्लास जो भी है आपके पास अवेलेबल वो लीजिए और उसमें नमक और जल हमें चाहिए। तो सबसे पहले हम जल लेंगे, उसमें हम नमक घोलेंगे।
तो एक चम्मच हम नमक हम घोल देंगे तो वो घुल जाएगा आसानी से। फिर से हम एक चम्मच नमक डालेंगे, इस तरीके से हम नमक डालते जाएँगे। लेकिन एक समय बाद में क्या होगा कि जो नमक हम मिला रहे हैं, वो जो ग्लास हमने लिया था उसकी तली में वो नमक बैठ जाएगा, यानी वो घुलना बंद हो जाएगा। तो घुलना कब बंद होगा कि जब जल में संतृप्त विलयन बन जाता है तो उसके बाद हम जो पदार्थ है वो जल में अधिक नहीं घोल सकते, यानी उससे ज़्यादा पदार्थ हम नहीं घोल सकते। तो इस तरीके जो से जो विलयन बनता है वो कहलाता है संतृप्त विलयन। संतृप्त विलयन की डेफिनेशन हमने यहाँ पे देखी। अब आगे चलते हैं। आगे की जो एक्टिविटी है उसमें एक इम्पोर्टेंट फैक्ट है हमारे लिए कि इसमें बताया गया है कि अगर जब हमने संतृप्त विलयन बना लिया उसके बाद जो नमक है वो नहीं घुल रहा, तो हम क्या करेंगे कि जो हमारा संतृप्त विलयन है उसको गर्म करेंगे। तो गर्म करने के बाद अगर हम नमक मिलाएँगे तो वो मिल जाएगा, यानी और नमक हम मिला सकते हैं। तो इससे एक रिजल्ट हमें प्राप्त होता है जो हमारे एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो वो जो रिजल्ट है वो ये है कि गर्म करने पर नमक की अधिक मात्रा घोली जा सकती है, यानी गर्म करने पे जो भी पदार्थ हम घोलना चाह रहे हैं वो हम ज़्यादा मात्रा में घोल सकते हैं। अब इसके बाद है कि क्या जल में विभिन्न विलेय पदार्थों की समान मात्रा घुलती है, तो इसको भी हम समझेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसके लिए दो ग्लास लेंगे, एक में हम नमक घोलेंगे और एक में हम चीनी घोलेंगे। सो इस तरीके से जब हम घोलते जाएँगे तो हमें संतृप्त विलयन प्राप्त होगा और जो ये प्रैक्टिकल हम करेंगे तो उससे हमें पता चलेगा कि जो नमक के पानी में नमक घोलने के लिए हमें जितने चम्मच चाहिए थे और जो चीनी का संतृप्त विलयन हमें प्राप्त हुआ है चीनी और पानी का, उसके लिए जो चीनी की चम्मच हमें चाहिए थी उनमें डिफरेंस होगा, यानी जल में घुलने वाले जो पदार्थ हैं उनकी मात्रा अलग-अलग होगी। इससे हमें यहाँ पे एक रिजल्ट मिलेगा कि जल विभिन्न पदार्थों की भिन्न-भिन्न मात्रा को घोलता है। सो इस चैप्टर में हमने यहाँ पे डिस्कस किया पृथक्करण के मेथड्स और यहाँ पे देखा है कि पदार्थ को द्रव्य में घोलने से जो विलयन बनता है, यदि विलयन में और पदार्थ ना घुल पाए तो वो विलयन कहलाता है संतृप्त विलयन। अब आगे कुछ शब्द दिए गए हैं, मंथन, संतृप्त विलयन, संघनन, निस्तारण, वाष्पन, निस्यंदन, हस्तचयन, अवसादन, चालन, विलयन, थ्रेसिंग एंड निष्पावन। सो इन सबको हमने डिस्कस किया है। आगे सारांश दिया गया है कि हस्तचयन, निष्पावन, चालन, अवसादन, निस्तारण और निस्यंदन, ये जो हैं ये मेथड्स हैं यहाँ पे पृथक्करण के।
आगे बताया गया है कि अनाज से भूसा और पत्थरों को अलग करने की जो प्रोसेस है वो हस्तचयन से हम कर सकते हैं। फिर है कि भूसा अनाज के भारी बीजों से निष्पावन विधि के द्वारा पृथक किया जाता है। यानी हमने जब निष्पावन मेथड को डिस्कस किया था, तब हमने वहाँ पे देखा था कि जो हल्के और भारी अवयव होते हैं, उनको हम निष्पावन विधि से अलग कर सकते हैं। आगे दिया है कि किसी के भी मिश्रण के कणों के आमाप में अगर अंतर होगा तो चालन विधि और निस्यंदन प्रक्रियाओं के द्वारा पृथक्करण में उसको यूज़ कर सकते हैं। सो एग्जाम्पल है, जैसे चालन विधि है तो आटा छानने की जो प्रोसेस है वो चालन विधि कहलाती है। इसमें जो आटे के कण हैं वो बारीक होते हैं और जो चोकर प्राप्त होता है हमें, उसके जो कण हैं वो ज़्यादा बड़े होते हैं। इस वजह से जो कणों के माप में जो अंतर है यहाँ पे, इस वजह से ये यूज़ करते हैं चालन मेथड। और जो निस्यंदन का मेथड है, जैसे चाय की जो प्रोसेस है उसमें चाय को जब हम छानते हैं यानी उसका फिल्टरेशन करते हैं तो जो चाय है वो लिक्विड फॉर्म में है और जो चाय की पत्ती है वो सॉलिड फॉर्म में है, यानी इनके कणों के माप में काफ़ी अंतर है। सो इस तरीके से जो निस्यंदन मेथड है उसको पृथक्करण में यूज़ करते हैं। अब हम आगे देखेंगे कि अगर आपके पास मिट्टी और जल का मिक्सचर है तो क्या करेंगे हम कि जो रेत है वो हैवी होने की वजह से तली में बैठ जाएगी, फिर हमको निस्तारण की विधि से अलग करना होगा जल और मिट्टी को। सो निस्तारण के मेथड को भी हमने यहाँ देखा है। अब हम चलते हैं आगे। द्रव और उसमें अविलेय पदार्थ जो हैं उनके अवयवों को निस्यंदन के उपयोग से पृथक किया जाता है। ये वही एग्जाम्पल है चाय वाला। चाय है वो लिक्विड है यहाँ पे और अविलेय पदार्थ इसमें जो चाय की पत्ती है वो है और जो फिल्टरेशन की प्रोसेस है उससे हम इसको अलग कर सकते हैं। अब है किसी द्रव्य के उसके वाष्प में चेंज होने की जो प्रक्रिया है वो वाष्पन कहलाती है। जो वाष्पन की जो प्रक्रिया है उसका यूज़ हम करते हैं द्रव्य में घुले हुए ठोस को पृथक करने में। जो नमक है वो अगर लिक्विड यानी पानी में घुला हुआ है तो उसको अलग करने के लिए हम वाष्पन का यूज़ करते हैं और उसको गर्म करेंगे तो वाटर तो वेपर बन के उड़ जाएगा और सॉल्ट हमें प्राप्त हो जाएगा। उसके बाद है जिस विलयन में कोई पदार्थ और अधिक ना घुल पाए तो वो कहलाता है संतृप्त विलयन। इसके बाद है किसी पदार्थ के विलयन को गर्म अगर हम करें तो उसमें और अधिक पदार्थ घोल सकते हैं, ये हमने डिस्कस किया था अभी। फिर है जल जो है वो विलेय पदार्थ की विभिन्न मात्राएँ घोलता है। नमक और चीनी वाले एग्जाम्पल से हमने इसको देखा था।
अब हम चलते हैं आगे। आगे क्वेश्चन आंसर्स हैं यहाँ पे। हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट होगा उसको हम देखेंगे। यहाँ बताया गया है कि किसी मिश्रण के विभिन्न अवयवों को पृथक करने की आवश्यकता क्यों होती है। दो उदाहरण लिखिए। तो हमने देखा कि डेली लाइफ में हमारी सहूलियत के लिए आवश्यकता होती है हमें यहाँ पे पृथक करने की। और एग्ज़ाम्पल तो कोई भी दो एग्ज़ाम्पल लिख सकते हैं, हमने इतने एग्ज़ाम्पल यहाँ पे डिस्कस किए हैं, जैसे कि चालन मेथड है, निष्पावन वाला मेथड है। नेक्स्ट है निष्पावन से क्या अभिप्राय है और इसको क्या कहाँ यूज किया जाता है। सो जो निष्पावन का मेथड है ये हमने देखा कि जब हवा चलती है तो भारी और हल्के अवयवों को अलग करने के लिए यूज करते हैं इसको। फिर है पकाने से पहले दालों के किसी नमूने से आप भूसे और धूल के कण को कैसे अलग करोगे। सो भूसे और धूल के कण को हम कैसे अलग करेंगे उससे। सो दाल से जो भूसा है उसको अलग करने के लिए हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं निष्पावन मेथड, क्योंकि जो भूसा है वो हल्का होता है और धूल के कण हैं इनको हम हस्तचयन वगैरह से नहीं कर सकते अलग, और भूसे और धूल लाइटर फॉर्म में होते हैं, यहाँ पे हल्के अवयव होते हैं, तो निष्पावन मेथड हम यहाँ यूज़ कर सकते हैं। और अगर मिट्टी यहाँ पे मिली हो दालों में तो जो निस्तारण का मेथड है वो यूज़ कर सकते हैं। फिर है छालन से क्या अभिप्राय है, तो छालन से हमारा मेन है चालन, और चालन वाली प्रोसेस हमने देखी थी, आटा छानने में यूज़ करते हैं इसको। फिर नेक्स्ट है रेत और जल के मिक्सचर से आप कैसे अलग करेंगे रेत तथा जल को, तो निस्तारण का जो मेथड है उससे हम अलग करेंगे इसको, हमने देखा था इसको। अब हमारा जो क्वेश्चन है वो है आटे और चीनी के मिक्सचर से क्या चीनी को पृथक करना संभव है, अगर हाँ तो आप इसे कैसे करेंगे। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो आटा है वो यहाँ पे हल्का अवयव है और चीनी है वो भारी है, तो यहाँ पे निष्पावन का जो मेथड है वो यूज कर सकते हैं हम। फिर है पंकिल जल के किसी नमूने से आप स्वच्छ जल कैसे प्राप्त करेंगे, तो जो पंकिल जल है उसके नमूने के लिए हमने मेथड देखे थे कि उसको सबसे पहले हम रख देंगे ताकि जो अशुद्धियाँ हैं वो पैंदे में बैठ जाएं, फिर निस्तारण विधि यूज कर लेंगे। और अगर निस्तारण विधि से भी पॉसिबल ना हो पाए तो फिर जो निस्यंदन विधि है फिल्टरेशन की प्रोसेस उसको हम यूज करेंगे। अब इसके बाद है रिक्त स्थान को यहाँ पे भरना है, तो हम चलते हैं कि धान के दानों की डंडियों से पृथक करने की विधि को क्या कहते हैं। तो धान को दानों से यहाँ पे अलग करेंगे तो थ्रेसिंग का जो मेथड है वो यहाँ पे कहलाता है। सो थ्रेसिंग आंसर होगा। फिर है किसी एक कपड़े पर दूध को उड़ेलते हैं तो मलाई उसी पे रह जाती है। पृथक्करण की ये प्रोसेस क्या कहलाती है? सो पृथक्करण की जो प्रोसेस है वो निस्यंदन यानी फिल्टरेशन कहलाती है। फिर उसके बाद है समुद्र के जल से नमक कैसे प्राप्त करते हैं? तो वाष्पन की प्रक्रिया से हम प्राप्त करते हैं। इसके बाद है जब पंकिल जल को पूरी रात एक बाल्टी में रखा जाता है तो अशुद्धियाँ तली में बैठ जाती हैं। फिर हम स्वच्छ जल को ऊपर से पृथक कर लेते हैं। इसमें यूज होने वाली जो प्रक्रिया है वो कहलाती है। सो ये जो प्रक्रिया है वो निस्तारण कहलाती है। अब इसके बाद राइट और रॉन्ग स्टेटमेंट देखने हैं। तो फर्स्ट है दूध और जल के मिक्सचर को निस्यंदन के द्वारा पृथक किया जा सकता है। दूध और जल के मिक्सचर को हम निस्यंदन के द्वारा अलग नहीं कर सकते। यहाँ पे आमाप में अंतर होना आवश्यक है, दोनों ही लिक्विड फॉर्म में है, हम इनको कैसे फिल्टरेशन से अलग करेंगे। चाय जब हम बनाते हैं तो उसको हम फिल्टर करते हैं ताकि जो चाय की पत्तियाँ हैं वो छलनी में रह जाएं, तो वहाँ पे यूज़ करते हैं निस्यंदन मेथड, यहाँ पे नहीं कर सकते हम, यानी ये जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। उसके बाद है नमक और चीनी के मिश्रण को निष्पावन से पृथक कर सकते हैं। तो नमक और चीनी के मिक्सचर को हम निष्पावन से कर सकते हैं अलग, ये राइट है, क्योंकि जो नमक है वो लाइटर फॉर्म में है और जो चीनी है वो यहाँ पे भारी है, तो इसको हम कर सकते हैं निष्पावन मेथड से। आगे है चाय की पत्तियों को चाय से पृथक्करण निस्यंदन द्वारा किया जाता है, तो राइट स्टेटमेंट है। फिर है अनाज और भूसे का पृथक्करण निस्तारण प्रक्रम से करते हैं, ये रॉन्ग है, निस्तारण से नहीं करते, इसको हम निष्पावन से करते हैं। हम मूव करेंगे आगे। आगे दिया गया है कि जल में चीनी और नींबू का रस मिलाकर शिकंजी बनाई जाती है। आप बर्फ़ डालकर इसे ठंडा करना चाहते हैं, इसके लिए शिकंजी में बर्फ़ चीनी घोलने से पहले डालेंगे या बाद में, किस प्रकरण में अधिक चीनी घोलना संभव होगा। सो, अब हम अप्लाई करेंगे हमारा मेथड। हमने देखा कि अगर हम गर्म करते हैं किसी पदार्थ को तो हम उसमें और अधिक पदार्थ को घोल सकते हैं। तो यहाँ पे नॉर्मल जब हम डेली लाइफ में शिकंजी बनाते हैं तो आपने देखा होगा कि जो बर्फ़ है वो सबसे लास्ट में डाली जाती है, ताकि जो वाटर है वो अगर नॉर्मल टेम्परेचर पे है तो उसमें जो चीनी है वो हम आसानी से घोल पाएँ। सो बस वही है यहाँ पे आंसर कि शिकंजी में बर्फ़ चीनी घोलने से पहले डालेंगे या बाद में, तो हम बाद में डालेंगे बर्फ़ और पहले हम चीनी घोलेंगे। किस प्रकरण में अधिक चीनी घोलना संभव होगा? तो हमने देखा था कि जो गर्म होता है पानी, उसमें हम अधिक अवयव घोल सकते हैं। तो जो नॉर्मल टेम्परेचर पे है, उस पर घोलना ज़्यादा सही होगा, बजाय कि ठंडा होने के बाद। सो इस तरीके से हमने इसको डिस्कस किया। अब आगे दी गई हैं कुछ एक्टिविटीज़। सो हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बिल्कुल इम्पोर्टेंट नहीं है हमारे लिए। सो इस चैप्टर में काफ़ी कुछ इम्पोर्टेंट था हमारे लिए, काफ़ी सारे मेथड्स उनको हमने डिस्कस किया है। अब यहाँ पे एक पेंटिंग दी गई है, इसमें बताया गया है निष्पावन करने वाले गुस्ताव कोरबेट की ये पेंटिंग है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये जो लेडी है वो यहाँ पे कुछ छान रही है, जिससे क्या है कि निष्पावन की मेथड है वो यहाँ पे यूज़ की जा रही है कि हल्के और भारी अवयव को यहाँ अलग किया जा रहा है। जो हल्के अवयव हैं वो हवा के कारण यहाँ पे इकट्ठे हो रहे हैं और जो भारी अवयव हैं वो यहाँ गिर रहे हैं। इस तरीके से यूज किया जा रहा है निष्पावन का मेथड। सो हमने डिस्कस किया ये चैप्टर। आई होप आपको इससे हेल्प हुई होगी। हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम जो नेक्स्ट है सिक्स्थ नंबर का चैप्टर उसको डिस्कस करेंगे। So thank you so much, have a nice day.